नमस्कार दोस्तों, देखिए इस वीडियो में हम राजस्थान के परिचय से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न देखने वाले हैं। राजस्थान एक नज़र में, यानी कि राजस्थान के बारे में जो भी सामान्य बातें हैं जो बार बार एग्जाम्स में रिपीट होती रहती हैं, ये से हम लगभग 60 से ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न इस वीडियो में देखने वाले हैं जो बार बार रिपीट होते रहते हैं। चाहे आप BSTC एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या फिर पीटीटी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, कर रहे हो या राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड या आरपीएससी की कोई भी एग्जाम, यहाँ से बार बार एग्जाम्स में प्रश्न रिपीट होते रहते हैं, तो आपको वीडियो अंत तक देखना है। और इस वीडियो में हम वही प्रश्न देखेंगे जो बार बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं या फिर पूछे जाने की संभावना बनी रहती है। तो देखिए, अगर पहले प्रश्न की बात करें, हमारे राज्य का नाम क्या है? राजस्थान। तो आपको पता होना चाहिए कि राजस्थान नाम आया कहाँ से है, इसका सबसे पहले प्रयोग किसने किया है, किस किस ग्रंथ में इसका उल्लेख मिलता है। तो देखिए, अगर पहले प्रश्न की बात करें, राजस्थान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग प्रयोग किसने किया था? Colonel James Tod, George Thomas, G H Oja या फिर वी एस स्मिथ। क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए, राजस्थान शब्द का सबसे पहले प्रयोग करने वाले कौन है अपने? Colonel James Tod. Option first हो जाएगा इसका सही आंसर। देखिए, राजस्थान मतलब राजाओं का स्थान, राजाओं का स्थान। राजस्थान में आप सभी को पता होगा एकीकरण से पूर्व 19 रियासतें थी, 19 रियासतें, तीन ठिकाने और एक चीफ कमिश्नरी क्षेत्र। तो 19 रियासतों के अलग अलग राजा थे, या, यानी कि यहाँ पर राजाओं का शासन था, इसलिए राजस्थान इसका नाम पड़ गया। तो कर्नल जेम्स टोड ने इसका उपयोग किया है सबसे पहले। और कहाँ किया इन्होंने? उन्नीस अठारह सौ उनतीस में इनकी एक पुस्तक आई थी, अठारह सौ उनतीस में annals annals and antiquities of Rajasthan, annals and antiquities of Rajasthan, ये इनकी एक पुस्तक है। इसमें इन्होंने राजस्थान शब्द प्रयोग किया है। अठारह सौ उनतीस में इनकी एक पुस्तक प्रकाशित हुई थी। और देखिए, इस पुस्तक का अगर दूसरा नाम भी पूछा जाए, annals and antiquities of Rajasthan पुस्तक का दूसरा नाम, तो इसका नाम क्या है दूसरा? Central and western, central and western Rajput state, Rajput state of India, of India इस पुस्तक का दूसरा नाम है, जो अपने किसकी पुस्तक है? कर्नल जेम्स टोड की पुस्तक है। और देखिए, कर्नल जेम्स टोड के बारे में जो महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे जाते हैं, एक तो आता है राजस्थान इतिहास के पितामह किसे कहते हैं? इतिहास के जनक आ जाए या फिर इतिहास के पितामह आ जाए, किसे कहते हैं? कर्नल जेम्स टोड को कहते हैं। और देखिए, ये राजस्थान में घोड़े पर सवार होकर घूमते रहते थे, तो इनको घोड़े वाले बाबा के नाम से भी जानते हैं, घोड़े वाले बाबा। ये भी प्रश्न काफ़ी बार पूछा गया है, घोड़े वाले बाबा। तो कितनी महत्वपूर्ण बातें होगी इनकी। इनकी पुस्तक कौन सी है? Annals and antiquities of Rajasthan. उस पुस्तक का दूसरा नाम क्या है? Central and western Rajput state of India. घोड़े वाले बाबा इनको कहते हैं। राजस्थान इतिहास के जनक या फिर राजस्थान इतिहास के पितामह इनको कहते हैं। और राजस्थान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग भी इन्होंने किया है। तो ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका सही आंसर।
अगला प्रश्न अगर देखें तो देखिए अंग्रेजों के अधीन राजस्थान का पुराना नाम क्या था? राजपुताना, रायथान, मेघ मल्हार या फिर जयपुर। यह प्रश्न भी पूछा गया है। तो देखिए अंग्रेजों के अधीन राजस्थान का जो पुराना नाम था ये क्या था अपने? राजपुताना। राजपुताना इसका पुराना नाम था। और अगर पूछा जाए राजपुताना का सबसे पहले प्रयोग करने वाले कौन है, तो ये अपने 1800 ईस्वी में सबसे पहले राजपुताना शब्द का प्रयोग किसने किया था? जॉर्ज थॉमस ने। जॉर्ज थॉमस ने इसका सबसे पहले प्रयोग किया था 1800 ईस्वी में राजपुताना शब्द का। राजस्थान शब्द का तो अपने कर्नल जेम्स टोड हो गया, और राजपुताना शब्द का प्रयोग करने वाले कौन है? George Thomas. अगला प्रश्न है, देखिए प्रश्न आ गया, राजस्थान को राजपुताना नाम किसने दिया? तो देखिए राजस्थान को राजपुताना नाम किसने दिया, हमने अभी देखा है जॉर्ज थॉमस ने 1800 ईस्वी में राजस्थान को राजपुताना नाम दिया है। तो ऑप्शन डी है इसका सही आंसर, जॉर्ज थॉमस। अगला प्रश्न है, राजस्थान शब्द का प्राचीनतम प्रयोग किस ग्रंथ में हुआ है? तो देखिए राजस्थान जो शब्द है इसका प्राचीनतम प्रयोग किस ग्रंथ में हुआ है? मोणोत नैणसीरी ख्यात, राजरूपक, कुवलयमाला या फिर ए व बी दोनों। तो देखिए राजस्थान शब्द का अगर प्राचीनतम प्रयोग पूछा जाए तो मोणोत नैणसीरी ख्यात में हुआ है, राजरूपक ग्रंथ में भी हुआ है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा अपने? ऑप्शन डी, ए व बी दोनों, ए व बी दोनों, इन दोनों ग्रंथ में हुआ है अपने राजस्थान शब्द का प्रयोग। अगला प्रश्न है, वाल्मीकि ने राजस्थान के भूभाग के लिए क्या नाम दिया है? तो देखिए आप सभी को पता होगा रामायण के रचयिता कौन है? वाल्मीकि। वाल्मीकि ने राजस्थान के भूभाग के लिए कौन सा शब्द प्रयोग किया है? तो देखिए अपने मरुकांतर हो जाएगा इसका सही आंसर। ऐसे भी पूछा जा सकता है रामायण में, रामायण में राजस्थान को किस नाम से जाना गया है? मरुकांतर, ऑप्शन बी। और वाल्मीकि, ये भी पूछा जा सकता है कि वाल्मीकि ने राजस्थान के लिए मरुकांतर शब्द का प्रयोग किया है, ऑप्शन बी है इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है, राजस्थान शब्द का प्राचीनतम प्रयोग किस शिलालेख में हुआ है? तो देखिए राजस्थान शब्द का प्राचीनतम प्रयोग अगर देखा जाए तो किस शिलालेख में हुआ है? शिलालेख क्या होते हैं? तो देखिए शिलालेख अपने पत्थर के ऊपर जैसे ना कुछ मतलब साक्ष्य होते हैं, लिखे हुए होते हैं, उनको शिलालेख बोलते हैं। शिलालेख मतलब शिलाओं के ऊपर जो लेख लिखे जाते हैं, शिला मतलब पत्थर, उनको शिलालेख बोलते हैं। तो प्राचीनतम प्रयोग अपने वसंतगढ़ शिलालेख में हुआ है, ऑप्शन भी हो जाएगा इसका सही आंसर। वसंतगढ़ शिलालेख अगर पूछा जाए किस जिले में? सिरोही जिले में। और देखिए राजस्थान शब्द का क्या शब्द प्रयोग हुआ है इसमें वसंतगढ़ शिलालेख में? राजस्थानियादित्य, राजस्थानियादित्य ये शब्द प्रयोग हुआ है।
राजस्थानियादित्य अपने वसंतगढ़ शिलालेख में। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो देखिए ये तो अपने राजस्थान के जो प्राचीन नाम है, किस किस शिलालेख में या फिर किसने क्या कहा है राजस्थान को, ये हमने देख लिए। और अब विशेष संदर्भ में, वर्तमान संदर्भ में अगर देखें तो स्वतंत्रता के पश्चात विधिवत रूप से हमारे प्रदेश का नाम राजस्थान कब रखा गया था, ये भी प्रश्न पूछा गया है दो से तीन बार। तो देखिए स्वतंत्रता के पश्चात अगर बात करें तो अभी संविधान कब लागू हुआ था, छब्बीस जनवरी छब्बीस जनवरी 1950 के दिन हमने राजस्थान का संविधान लागू हुआ था। तो राजस्थान का विधिवत नाम इसी दिन से रखा गया था, संवैधानिक रूप से मान्यता मिली है अपने 26 जनवरी 1950 के दिन। तो ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका सही आंसर, 26 जनवरी 1950। अगला प्रश्न है, राजस्थान के इतिहास का जनक किसे कहा जाता है? हमने भी बात की है पहले ही प्रश्न में। राजस्थान के इतिहास का जनक अगर पूछा जाए तो कर्नल जेम्स टॉड को कहा जाता है। Option first, colonel James Tod को राजस्थान के इतिहास का जनक आ जाए, घोड़े वाले बाबा आ जाए, राजस्थान इतिहास के पितामह आ जाए तो अपने कर्नल जेम्स टॉड को कहा जाता है। और राजस्थान शब्द का प्रयोग भी करने वाले कौन है? सबसे पहले अठारह सौ उनतीस में annals and antiquities of Rajasthan में अपने कर्नल जेम्स टॉड ही हैं। तो ऑप्शन फर्स्ट है इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है, वर्तमान राजस्थान के गठन में कुल कितना समय लगा? तो देखिए वर्तमान राजस्थान आप सभी को पता है, वर्तमान राजस्थान इसमें भी तैंतीस जिले हैं, सात संभाग हैं और जो वर्तमान राजस्थान का क्षेत्रफल है तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर है। तो जो ये क्षेत्र है, इस पूरे क्षेत्र के गठन में कितना समय लगा था, क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए राजस्थान का एकीकरण पूरा हुआ था, आप सभी को पता है सात चरणों में एकीकरण पूरा हो, होता है। सात चरणों में 1948 से एकीकरण चलता है 1956 तक। तो इस दौरान अपने समय कितना लगा है कुल? तो आठ वर्ष सात माह चौदह दिन इसका समय लगा है। वर्तमान जो राजस्थान है ये क्षेत्र बढ़ने में आठ वर्ष सात माह चौदह दिन का समय लगा था। तो ऑप्शन बी हो जाएगा इसका सही आंसर, आठ वर्ष सात माह चौदह दिन। और देखिए एकीकरण, एकीकरण के समय उन्नीस तो रियासतें थी, उन्नीस रियासतें, तीन ठिकाने थे, एक चीफ कमिश्नरी क्षेत्र यानी कि जो अपने केंद्र शासित प्रदेश कह सकते हैं उसको अजमेर था। तो इन सभी को संगठित करने में अपने आठ वर्ष सात माह चौदह दिन का समय लगा था। और एकीकरण का अगर पहला चरण देखा जाए तो कब शुरू हुआ था? पहला चरण अपने अठारह मार्च, अठारह मार्च, अठारह मार्च 1948 के दिन से शुरू होकर एक नवंबर, एक नवंबर 1956 तक अपने एकीकरण चला था। तो इस दौरान ये समय हो जाएगा अपने ऑप्शन बी आठ वर्ष सात माह चौदह दिन का समय।
अगला प्रश्न है, राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए सिंपल सा प्रश्न है, आप सभी को आता होगा। और देखिए इस वीडियो में मैंने ऐसे प्रश्न शामिल किए हैं, आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी नहीं कर रहे हैं तो भी आपको ये ज़रूर से ज़रूर पता होने चाहिए राजस्थान के बारे में, सामान्य सी बातें हैं। राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है अपने? 30 मार्च को राजस्थान दिवस मनाया जाता है, 30 मार्च को। और देखिए 30 मार्च को ही राजस्थान दिवस क्यों मनाया जाता है? क्योंकि देखिए हमने भी बात की है राजस्थान का एकीकरण 7 चरणों में पूरा हुआ था, लेकिन चौथे चरण की बात करें, चौथे चरण की, तो चौथा चरण था अपने वृहद राजस्थान, वृहद राजस्थान यानी कि इस दिन अपने राजस्थान का एक बहुत बड़ा हिस्सा संगठित हुआ था। तीस मार्च, 30 मार्च उन्नीस सौ उनपचास के दिन संयुक्त राजस्थान में जयपुर, जयपुर, जोधपुर, जैसलमेर और बीकानेर रियासत आकर मिली थी। तो राजस्थान का एक बहुत बड़ा हिस्सा मिला था। तो 30 मार्च के दिन से अपने राजस्थान दिवस मनाया जाता है। तो ऑप्शन फर्स्ट है इसका सही आंसर, 30 मार्च के दिन राजस्थान दिवस मनाया जाता है। और इस दिन अपने प्रधान, राजस्थान के मुख्यमंत्री, पहले मुख्यमंत्री अगर कहा जाए, पहले मनोनीत मुख्यमंत्री कौन बने थे? मनोनीत मुख्यमंत्री ये कौन बने थे? हीरालाल शास्त्री राजस्थान के प्रथम मनोनीत मुख्यमंत्री बने थे। तो ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है, राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री कौन है? हमने अभी बात की है। राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री अगर पूछा जाए, यहाँ पर ऐसा नहीं पूछा है कि निर्वाचित या मनोनीत, तो यहाँ पर हीरालाल शास्त्री ही आंसर होगा इसका। राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री अगर पूछा जाए तो हीरालाल शास्त्री है। और प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री पूछा जाए, प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री तो टीकाराम पालीवाल हो जाएगा इसका सही आंसर, टीकाराम पालीवाल। क्योंकि देखिए राजस्थान विधानसभा के प्रथम चुनाव कब हुआ थे, कब हुए थे? उन्नीस सौ बावन में। उस समय टीकाराम पालीवाल निर्वाचित होकर आए थे और मुख्यमंत्री बने थे, लेकिन उन्नीस सौ उनपचास में हीरालाल शास्त्री को मनोनीत किया गया था। तो ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका सही आंसर। राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री पूछा जाए तो हीरालाल शास्त्री है, प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री पूछा जाए तो टीकाराम पालीवाल हैं। अगला प्रश्न है, राजस्थान का वर्तमान स्वरूप कब अस्तित्व में आया था? तो देखिए राजस्थान का जो वर्तमान स्वरूप है, हमने अभी बात की है, 7 चरणों में एकीकरण पूरा होता है और सातवां चरण कब हुआ? 1 नवंबर 1956 के दिन। 1 नवंबर 1956 के दिन राजस्थान का वर्तमान जो स्वरूप है वो अस्तित्व में आया था। तो ऑप्शन डी है इसका सही आंसर। प्रश्न 13 है, 1 नवंबर 1956 को राजस्थान में कुल कितने जिले थे? तो देखिए यहाँ पर आप कंफ्यूज मत होना, दो तरह से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। 1 नवंबर 1956 के दिन अगर पूछे, 1 नवंबर 1956 के दिन, तो उस दिन अपने थे 26 जिले। और 1 नवंबर 1956 से पहले अगर पूछे तो पहले तक थे अपने 25 जिले। क्योंकि देखिए 1 नवंबर 1956 के दिन अपने 26वां जिला बना था अजमेर जिला, अजमेर जिला।
क्योंकि देखिए एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन के दिन अजमेर जिला मिला था, चीफ कमिश्नर क्षेत्र जिसको केंद्र शासित प्रदेश कहते थे, अंग्रेजों के दिन था ये, ये मिला था। तो अजमेर को जिला घोषित किया गया था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन के दिन। तो इस दिन तक अपने 26 जिले थे और इससे अगर पहले पूछे तो 25 जिले थे। और वर्तमान में कितने जिले हैं? 33 जिले हैं, 33 जिले। और सबसे नवीनतम जिला कौन सा है? प्रतापगढ़ जिला सबसे नवीनतम जिला है जो 2008 में गठित हुआ था। हम आगे बात करने वाले हैं इसकी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को अपने छब्बीस जिले थे। और छब्बीसवां जिला का अगर पूछे नाम तो कौन सा है? अपने अजमेर जिला। प्रश्न चौदह है, वर्तमान समय में राजस्थान में कुल कितने जिले व संभाग हैं? कितने जिले व संभाग हैं? तो देखिए तैंतीस जिले व सात संभाग वर्तमान समय में राजस्थान में है और सबसे नवीनतम जिला प्रतापगढ़ है। राजस्थान का सबसे नवीनतम जिला कौन सा है? तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? प्रतापगढ़ राजस्थान का नवीनतम जिला है। और ये कब गठित हुआ था? ये आगे प्रश्न आएगा इसका, आप देख लीजिए। प्रतापगढ़ जिले का गठन कब किया गया था? तो देखिए 2008 हो जाएगा इसका सही आंसर। अगर डेट पूछी जाए तो 26 जनवरी, 26 जनवरी 2008 के दिन प्रतापगढ़ जिले का निर्माण होता है, तैंतीसवां जिला राजस्थान का। और देखिए दूसरे जिले के बारे में भी आप बेसिक ध्यान रखें, थोड़ी सी जानकारी। देखिए एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन तक तो अपने छब्बीस जिले थे। उन्नीस सौ छप्पन में छब्बीसवां जिला कौन सा बना था? अजमेर जिला। और अगर इसके बाद के जिलों की बात करें तो सत्ताईसवां जिला, अट्ठाईसवां जिला, उनतीसवां जिला, तीसवां जिला और इकतीसवां जिला, ये कौन कौन से बने? तो देखिए सत्ताईसवां जिला अगर बात करें तो ये अपने धौलपुर बनाए, धौलपुर, धौलपुर ये कब बनाए? उन्नीस सौ बयासी में, धौलपुर उन्नीस सौ बयासी। अट्ठाईसवां, उनतीसवां और तीसवां जिला आपको एक साथ ध्यान रखना है। अट्ठाईसवां जिला है अपने बारह, उनतीसवां जिला बना अपने दौसा और तीसवां जिला आपने बना राजसमंद। राजसमंद ये तीनों जिले कब बने? एक साथ उन्नीस सौ इक्यानवे में इनका गठन हुआ था। बारह, दौसा और राजसमंद, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, ये अपने अल्फ़ाबेट के हिसाब से आप ध्यान रखें। उन्नीस सौ इक्यानवे में तीनों जिलों का गठन हुआ था। और इकतीसवां जिला कौन सा बना था? हनुमानगढ़ जिला, ये बना था उन्नीस सौ चौरानवे में इकतीसवां जिला। और बत्तीसवां जिला कौन सा बना? बत्तीसवां जिला आपने बनाया करौली, करौली उन्नीस सौ सत्तानवे में, उन्नीस सौ सत्तानवे में करौली। और तैंतीसवां जिला आपने बनाया प्रतापगढ़, ये अपने दो हज़ार आठ में बना है। तो आप सभी ध्यान रखें, छब्बीसवां जिला अजमेर, सत्ताईसवां धौलपुर, अट्ठाईसवां बारह, उनतीसवां दौसा और तीसवां अपने राजसमंद। बारह दौसा राजसमंद अपने उन्नीस सौ इक्यानवे में बनाए, धौलपुर उन्नीस सौ बयासी में बनाए, हनुमानगढ़ अपने उन्नीस सौ चौरानवे में बनाए और अपने करौली बनाए उन्नीस सौ सत्तानवे में। और लास्ट जिला अपने प्रतापगढ़ है। हम जिलों और संभाग से संबंधित अलग प्रश्न देखेंगे, लेकिन बेसिक जानकारी आप ध्यान रखें इसमें। अगला प्रश्न है, राजस्थान का सबसे नवीनतम संभाग कौन सा है? क्या हो जाएगा इसका आंसर? राजस्थान का सबसे नवीनतम संभाग अपने भरतपुर, इसका गठन अपने दो हज़ार पाँच में हुआ था। राजस्थान में भी वर्तमान में सात संभाग हैं और सबसे नवीनतम संभाग है अपने भरतपुर, ऑप्शन सी।
राजस्थान का क्षेत्रफल कितने वर्ग किमी है? क्या हो जाएगा इसका आंसर? सिंपल सा प्रश्न है। तो देखिए तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनचालीस, दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर, ऑप्शन बी तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर। और वर्ग मील में अगर पूछा जाए, वर्ग मील में तो अपने एक लाख बत्तीस हज़ार एक सौ उनचालीस वर्ग मील, वर्ग मील ये है इसका सही आंसर। लेकिन यहाँ पर वर्ग किमी में पूछा है तो तीन बयालीस दो सौ उनचालीस और वर्ग मील में पूछा जाए तो एक बत्तीस एक सौ उनचालीस, ऑप्शन बी है इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है, राजस्थान का उत्तर से दक्षिण एवं पूर्व से पश्चिम विस्तार क्रमशः कितने किमी है? तो देखिए राजस्थान का स्थिति और विस्तार से संबंधित हमने अलग से वीडियो देख लिया है, वहाँ पर जाकर आप विस्तार पूर्वक देख सकते हैं। यहाँ पर हम बेसिक बेसिक बात कर रहे हैं राजस्थान के परिचय से संबंधित। तो देखिए राजस्थान के संदर्भ में अगर देखा जाए तो ये विषम कोणीय चतुर्भुज के समान आकृति है राजस्थान की। तो अपना उत्तर से दक्षिण और पूर्व से पश्चिम विस्तार कितना है? उत्तर से दक्षिण अगर बात करें तो ये लंबाई कितनी है इसकी? 826 किलोमीटर। और पूर्व से पश्चिम की इसकी बात करें तो ये लंबाई, चौड़ाई कितनी है इसकी? आठ सौ उनसत्तर किलोमीटर। यानी कि लंबाई, लंबाई कम है और चौड़ाई ज़्यादा है। उत्तर से दक्षिण अपने 826 और पूर्व से पश्चिम अपने आठ सौ उनसत्तर किलोमीटर। सबसे ऊपर कौन सा जिला है अपने? कोणा गांव, कोणा गांव गंगानगर। और सबसे नीचे इसका बोरकुंड गांव बांसवाड़ा। और इधर अपने धौलपुर जिला है। और ये सबसे पश्चिम में अपने जैसलमेर है। धौलपुर का इधर सिलावट गांव है, सिलावट धौलपुर। और इधर है अपने कटरा गांव जैसलमेर, कटरा गांव। तो ये ध्यान रखें आप, इसका विस्तार कितना हो जाएगा? उत्तर से दक्षिण तो हो जाएगा अपने 826 और पूर्व से पश्चिम हो जाएगा अपने आठ सौ उनसत्तर। ऑप्शन सी है इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है, राजस्थान का क्षेत्रफल भारत के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? सिंपल सा प्रश्न है, बार बार पूछा जाता है। तो देखिए राजस्थान का क्षेत्रफल भारत के क्षेत्रफल का लगभग दस पॉइंट इकतालीस प्रतिशत है। ऑप्शन डी है इसका सही आंसर, दस पॉइंट इकतालीस प्रतिशत है अपने। और राजस्थान भारत का सबसे बड़ा क्षेत्रफल के हिसाब से देखें तो राज्य है, पहले स्थान पर आता है क्षेत्रफल के हिसाब से राजस्थान भारत में। अगला है अपने, राजस्थान देश के किस भाग में स्थित है? तो देखिए राजस्थान देश के किस भाग में स्थित है? तो देखिए भारत के संदर्भ में अगर बात करें तो राजस्थान यहाँ स्थित है, यानी कि उत्तर और पश्चिम, तो उत्तर पश्चिम हो जाएगा इसका सही आंसर। ऑप्शन फर्स्ट है इसका सही आंसर। भारत के संदर्भ में राजस्थान की स्थिति उत्तर पश्चिम है। अगला प्रश्न है, राजस्थान की स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है? क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए बेसिक सी बातें हैं, सभी को पता होनी चाहिए। राजस्थान की स्थलीय सीमा, देखिए राजस्थान जलीय सीमा तो बता बनाता नहीं है, जलीय सीमा स्थलीय सीमा बनाता है। स्थलीय सीमा में भी एक तो होती है अंतर्राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय और एक होती है अंतर्राज्यीय, अंतर्राज्यीय। तो अंतर्राष्ट्रीय सीमा राजस्थान की पाकिस्तान के साथ लगती है एक हज़ार सत्तर किलोमीटर, और अंतर्राज्यीय यानी कि दूसरे राज्यों के साथ पांच राज्यों के साथ सीमा बनाता है राजस्थान, और ये सीमा अपने अड़तालीस सौ पचास किलोमीटर है। तो टोटल अगर सीमा पूछी जाए स्थलीय सीमा तो कितनी अपने पाँच हज़ार नौ सौ बीस किलोमीटर। तो अपने ऑप्शन बी हो जाएगा इसका सही आंसर, पाँच हज़ार नौ सौ बीस किलोमीटर अपने राजस्थान की स्थलीय सीमा है। तो ऑप्शन बी है इसका सही आंसर।
अगला प्रश्न है, राजस्थान कितने राज्यों के साथ सीमा साझा करता है? तो देखिए राजस्थान कितने राज्यों के साथ सीमा बनाता है, हमने भी देखा है पांच राज्यों के साथ सीमा बनाता है। कौन कौन से पांच राज्य? तो देखिए सबसे ऊपर ऊपर की स्थिति अगर देखें तो यहाँ पर है पंजाब, पंजाब, उसके बाद हरियाणा, हरियाणा, फिर है अपने उत्तर प्रदेश, फिर है अपने मध्य प्रदेश और ये अपने लास्ट में है गुजरात। पांच राज्यों के साथ सीमा बनाता है राजस्थान। और सबसे अधिक सीमा अपने अगर पूछा जाए, पूछे सबसे अधिक सीमा तो अपने मध्य प्रदेश की लगती है राजस्थान से, 1600 किलोमीटर सीमा बनाता है राजस्थान से मध्य प्रदेश। और अपने सबसे कम सीमा पूछी जाए तो पंजाब राज्य की लगती है, मात्र 89 किलोमीटर सीमा बनाता है अपने पंजाब के साथ राजस्थान। और देखिए ओवरऑल अगर पूछा जाए कि राजस्थान का ऐसा कौन सा जिला है जो सर्वाधिक अंतरराज्यीय सीमा बनाता है, तो अपने झालावाड़ जिला, झालावाड़ जिला सबसे ज़्यादा अपने अंतर्राज्यीय सीमा बनाता है मध्य प्रदेश के साथ। तो ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा, पांच राज्यों के साथ सीमा लगती है राजस्थान की। अगला प्रश्न है, राजस्थान किस देश के साथ सीमा बनाता है? तो देखिए हमने अभी देखा है पाकिस्तान के साथ सीमा बनाता है 1070 किलोमीटर। और पाकिस्तान के साथ जो सीमा रेखा है उसको रेड क्लिफ रेखा के नाम से जानते हैं, रेड क्लिफ रेखा। देखिए मैं सभी प्रश्न पूरी व्याख्या सहित बता रहा हूँ ताकि इन लगभग 60 से ज़्यादा प्रश्न हम देख रहे हैं, इनमें आपके 200 से ज़्यादा प्रश्न कवर हो जाएंगे अगर ध्यानपूर्वक आपको इनको देख प्रश्न को देखोगे तो। तो देखिए पाकिस्तान के साथ 1070 किलोमीटर रेड क्लिफ रेखा के नाम से जाना जाता है। और देखिए पाकिस्तान के साथ अगर पूछा जाए राजस्थान के कितने जिले सीमा बनाते हैं, तो ये आप ध्यान रखें चार जिले सीमा बनाते हैं पाकिस्तान के साथ। कौन कौन से जिले? तो सबसे ऊपर है अपने श्री गंगानगर, श्री गंगानगर हिंदूमल कोट से अपने पाकिस्तान से सीमा प्रारंभ करता है श्री गंगानगर। उसके बाद है अपने बीकानेर, बीकानेर, उसके बाद अपने जैसलमेर और उसके बाद अपने बाड़मेर। ये चार जिले अपने राजस्थान के सीमा बनाते हैं पाकिस्तान के साथ। और सबसे अधिक सीमा अगर पूछी जाए तो जैसलमेर सीमा बनाता है पाकिस्तान के साथ सबसे अधिक चार सौ चौंसठ किलोमीटर। और सबसे अगर कम पूछा जाए तो बीकानेर बनाता है एक सौ अड़सठ किलोमीटर, ये आप ध्यान रखें। तो ऑप्शन अपने कौन सा सही हो जाएगा? पाकिस्तान। और ये बेसिक सी बातें आप ध्यान रखें। और स्थिति और विस्तार जो हमने अलग से वीडियो देखा है वो जाकर आप देख सकते हैं व्याख्या सहित राजस्थान का स्थिति और विस्तार sk barala सर्च करके आप देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, राजस्थान का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा और सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो देखिए सबसे बड़ा जिला तो अपने राजस्थान में जैसलमेर है और सबसे छोटा जिला अपने कौन सा है? धौलपुर। तो ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर। और देखिए एक बार प्रश्न ऐसे भी पूछा गया था कि राजस्थान का सबसे बड़ा जिला जो जैसलमेर है और सबसे छोटा जिला धौलपुर है, यह जैसलमेर धौलपुर से कितने गुना बड़ा है? तो देखिए इसके लिए आपको सभी को एक बार इसका क्षेत्रफल ध्यान होना चाहिए। अड़तीस हज़ार चार सौ एक वर्ग किमी, वर्ग किमी एक इसका क्षेत्रफल है जैसलमेर का क्षेत्रफल जो राजस्थान का सबसे बड़ा जिला है। और धौलपुर का क्षेत्रफल कितना है?
तीन हज़ार चौंतीस वर्ग किलोमीटर वर्ग किलोमीटर। तो अपने तीन हज़ार चौंतीस वर्ग किलोमीटर इसका भाग अड़तीस हज़ार चार सौ एक में देंगे तो लगभग बारह पॉइंट पैंसठ या बारह पॉइंट छियासठ के समथिंग आएगा। तो बारह पॉइंट छियासठ गुना बड़ा है जैसलमेर अपने धौलपुर से, तो ये भी आप ध्यान रखें। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा अपने ऑप्शन सी। देखिए क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर देखें तो जैसलमेर सबसे बड़ा है, लेकिन जनसंख्या की दृष्टि से अगर देखें तो जयपुर जिला सबसे बड़ा है और सबसे कम जनसंख्या अपने जैसलमेर में है। जैसलमेर में सबसे अधिक क्षेत्रफल तो अपने जैसलमेर में है, लेकिन सबसे कम जनसंख्या भी जैसलमेर में है, ये भी आप ध्यान रखें। और सबसे अधिक जनसंख्या अपने जयपुर जिले में है। अगला प्रश्न है, कर्क रेखा राजस्थान के कितने जिले से होकर गुजरती है? क्या हो जाएगा इसका आंसर? कर्क रेखा दो जिलों से होकर गुजरती है। कौन कौन से जिले? एक तो अपने डूंगरपुर जिला और एक अपने बांसवाड़ा जिला। बांसवाड़ा जिला, इन दोनों जिलों से होकर अपने कर्क रेखा गुजरती हैं। और कर्क रेखा के सबसे नज़दीक अगर शहर पूछा जाए कौन सा है? अपने बांसवाड़ा है। तो अपने दो जिलों से लगभग 26 किलोमीटर कर्क रेखा गुजरती हैं। तो अपने ऑप्शन भी हो जाएगा इसका सही आंसर। दोनों जिलों के अगर नाम पूछे तो कौन कौन से हैं? डूंगरपुर और बांसवाड़ा, ये नाम है इसके। अगला प्रश्न है, आधुनिक राजस्थान के निर्माता किसे कहा जाता है? तो देखिए आधुनिक राजस्थान के निर्माता अपने मोहनलाल सुखाड़िया को कहा जाता है। ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका सही आंसर। मोहनलाल सुखाड़िया अपने राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री हैं और देखिए सबसे अधिक वर्षों तक, लगभग सत्रह वर्षों तक मुख्यमंत्री रहने का रिकॉर्ड भी इन्हीं के नाम है, इसलिए इनको आधुनिक राजस्थान के निर्माता कहा जाता है। उन्नीस सौ चौपन से लगाकर उन्नीस सौ इकहत्तर तक, उन्नीस सौ इकहत्तर तक ये राजस्थान के मुख्यमंत्री रहे थे। और देखिए वर्तमान में राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन है? अशोक गहलोत। अगर पूछा जाए अशोक गहलोत कितनी बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं तो ये तीसरी बार मुख्यमंत्री है राजस्थान के, तीसरी बार। और देखिए यह कार्यकाल पूरा होते ही ये पंद्रह वर्षों तक राजस्थान के मुख्यमंत्री बने रहने का रिकॉर्ड बना लेंगे पंद्रह वर्ष तक। और देखिए एक बार अगर और मुख्यमंत्री राजस्थान के बन जाते हैं तो मोहनलाल सुखाड़िया का जो सत्रह वर्षों का रिकॉर्ड है सर्वाधिक समय तक मुख्यमंत्री बने रहने का, ये भी टूट सकता है अगर एक बार और मुख्यमंत्री बने तो। ये तो भविष्य के घर में, लेकिन अगर पूछा जाए मोहनलाल सुखाड़िया कितने वर्ष तक मुख्यमंत्री रहे राजस्थान के, तो अपने सत्रह वर्ष तक सबसे अधिक। और राजस्थान, आधुनिक राजस्थान का निर्माता भी इन्हीं, इन्हीं को कहा जाता है। ऑप्शन फर्स्ट है इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है, राजस्थान उच्च न्यायालय की मुख्य पीठ कहाँ है? तो देखिए राजस्थान उच्च न्यायालय की मुख्य पीठ सिंपल सा प्रश्न है, जोधपुर में स्थित है। और खंडपीठ कहाँ है अपने? जयपुर में। और राजस्थान उच्च न्यायालय की अगर स्थापना पूछी जाए, राजस्थान उच्च न्यायालय की स्थापना, इसकी स्थापना कब हुई है अपने? उन्नीस सौ उनचास में राजस्थान उच्च न्यायालय की स्थापना हुई है। राजस्थान उच्च न्यायालय की खंडपीठ कहाँ है? हमने अभी बात की है, खंडपीठ अपने जयपुर में स्थित है, ऑप्शन फर्स्ट, और मुख्यपीठ अपने जोधपुर में है। अगला प्रश्न है, राजस्थान में प्रथम आम चुनाव कब हुए थे? तो देखिए राजस्थान में प्रथम आम चुनाव उन्नीस सौ बावन में हुए थे। और सबसे पहले निर्वाचित मुख्यमंत्री कौन है? टीकाराम पालीवाल। टीकाराम पालीवाल सबसे पहले निर्वाचित मुख्यमंत्री हैं। हालांकि ये आठ महीने तक ही मुख्यमंत्री रह पाए थे उस समय।
उन्नीस सौ बावन में सबसे पहले विधानसभा चुनाव हुए थे राजस्थान में। और प्रथम विधानसभा का समय अगर पूछा जाए तो उन्नीस सौ बावन से सत्तावन है, आप ध्यान रखें। अगला प्रश्न है, राजस्थान का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? तो देखिए राजस्थान का प्रवेश द्वार भरतपुर को कहा जाता है। बेसिक सी बातें हैं, लेकिन आप सभी को ध्यान रहने चाहिए। राजस्थान का प्रवेश द्वार अगर आ जाए तो भरतपुर को कहा जाता है। राजस्थान का सिंह द्वार अगर आ जाए सिंह द्वार तो यह अलवर को कहा जाता है, लेकिन यहाँ पर पूछा है प्रवेश द्वार तो अपने भरतपुर को कहा जाता है। राजस्थान का एकमात्र स्टॉक एक्सचेंज कहाँ स्थित है? तो देखिए राजस्थान का एकमात्र स्टॉक एक्सचेंज अपने जयपुर में है। ऑप्शन डी हो जाएगा इसका सही आंसर। प्रश्न तैंतीस है, राज्य की पूर्वी व पश्चिमी सीमा के स्थानीय समय में अंतर लगभग कितना है? तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? देखिए इसका आंसर आप देख लीजिए एक बार, छत्तीस मिनट का अंतर है पूर्वी व पश्चिमी सीमा के स्थानीय समय में। क्योंकि देखिए एक बेसिक सी बात आप ध्यान रखें, सूर्य को एक देशांतर, एक देशांतर पार करने में चार मिनट लगते हैं, चार मिनट। और देखिए पूर्वी व पश्चिमी सीमा में देशांतर का अंतर अगर देखें तो आठ डिग्री सैंतालीस मिनट है लगभग। तो आठ डिग्री सैंतालीस मिनट को अगर चार से गुणा करेंगे तो लगभग कितना आता है ये? पैंतीस मिनट, पैंतीस मिनट आठ सेकंड, आठ सेकंड। तो अपने लगभग छत्तीस मिनट मान सकते हैं इसको। तो ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर। राजस्थान की पूर्वी सीमा कौन सी है? पूर्वी सीमा अपने धौलपुर जिले में सिलावट गांव है। और पश्चिमी सीमा कौन सी है? जैसलमेर का कटरा गांव। तो यहाँ से यहाँ तक स्थानीय समय का अंतर अगर देखें तो यहाँ धौलपुर में छत्तीस मिनट आगे चलता है और अपने छत्तीस मिनट बाद चलता है जैसलमेर कटरा गांव। तो ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है, राजस्थान में सूर्योदय व सूर्यास्त सबसे पहले कहाँ होता है? तो देखिए हमने अभी बात की है, पूर्वी सीमा और पश्चिमी सीमा में अंतर, समय का स्थानीय अंतर कितना है? छत्तीस मिनट। और देखिए सूर्योदय सबसे पहले किस दिशा से होता है? पूर्व, पूर्व दिशा से होता है। तो पूर्व दिशा में अपने कौन सा जिला है? धौलपुर जिला। तो देखिए सबसे पहले सूर्योदय भी धौलपुर में होगा और सूर्यास्त भी सबसे पहले धौलपुर में ही होगा। तो ऑप्शन इसका फर्स्ट हो जाएगा सही, सही आंसर। सबसे पहले सूर्योदय व सूर्यास्त अपने धौलपुर में होगा और सबसे बाद में सूर्योदय व सूर्यास्त अपने जैसलमेर जिले में होगा। अगर बाद में पूछा जाए तो बाद में, और पहले पूछा जाए तो अपने धौलपुर में है इसका सही आंसर। तो ऑप्शन फर्स्ट इसका हो जाएगा इस प्रश्न का सही आंसर, ऑप्शन फर्स्ट इसका सही आंसर है। देखिए अब तक तो हमने राजस्थान का जो राजस्थान शब्द कहाँ से आया है उसका स्थिति विस्तार, राजस्थान के जिलों का गठन ये देखा है। और देखिए राजस्थान के प्रतीक से संबंधित भी बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं, ये भी हमें पता होना चाहिए। तो राजस्थान के जो भी विभिन्न प्रतीक हैं ये भी हम थोड़ा थोड़ा बेसिक देख लेते हैं इनका। और देखिए अलग से आप पूरा व्याख्या सहित वीडियो देखना चाहते हैं राजस्थान के प्रतीक, जैसे राजस्थान का राज्य पक्षी कौन सा है, राज्य पशु कौन सा है, राज्य राजकीय वृक्ष कौन सा है, ये वीडियो भी आप अलग से देख सकते हैं, वो हमने पहले ही देख लिया है। राजस्थान के प्रतीक से संबंधित वीडियो आप सर्च कर सकते हैं।
तो देखिए अगर पैंतीसवां प्रश्न देखें, राजस्थान का राज्य पक्षी कौन सा है? राजस्थान का राज्य पक्षी अगर पूछा जाए तो अपने गोडावण है, ऑप्शन भी हो जाएगा इसका सही आंसर। राजस्थान का राज्य पक्षी कौन सा है? गोडावण। और अगर पूछा जाए गोडावण को राजस्थान का राज्य पक्षी कब घोषित किया गया था, तो देखिए राजस्थान का राज्य पक्षी गोडावण को उन्नीस सौ इक्यासी में घोषित किया गया है। उन्नीस सौ इक्यासी में अगर पूछा जाए 21 मई, किस दिन? 21 मई उन्नीस सौ इक्यासी के दिन गोडावण को राजस्थान का राज्य पक्षी घोषित किया गया है। और देखिए ग्रेट इंडियन बर्ड्स अगर पूछा जाए, ग्रेट इंडियन बर्ड्स किसे कहते हैं, तो ये भी अपने गोडावण को कहते हैं। गोडावण के बारे में आपको कितनी बातें ध्यान रखनी है। एक तो अपने राजकीय पक्षी कौन सा है राजस्थान का? गोडावण है। इसको राजकीय पक्षी कब घोषित किया गया? उन्नीस सौ इक्यासी में। ग्रेट इंडियन बर्ड्स किसे कहते हैं? ये भी गोडावण को कहते हैं। और देखिए गोडावण का अगर वैज्ञानिक नाम पूछा जाए तो वैज्ञानिक नाम क्या है? क्रायोटिस, क्रायोटिस नाइग्रीसेप्स, नाइग्रीसेप्स इसका वैज्ञानिक वैज्ञानिक नाम है। और देखिए गोडावण राजस्थान में किस जिले का शुभंकर है? राजस्थान के 33 जिले हैं और अलग अलग जिले का अलग अलग शुभंकर घोषित किया हुआ है। तो गोडावण किस जिले का शुभंकर है? देखिए सारे के सारे बातें मैं जो आपको बता रहा हूँ इस वीडियो में सभी महत्वपूर्ण है, काफ़ी बार पूछे गए ये प्रश्न। तो गोडावण किस जिले का शुभंकर है? जैसलमेर का शुभंकर है, जैसलमेर का शुभंकर। क्योंकि देखिए राष्ट्रीय मरु उद्यान में गोडावण पाए जाते हैं। गोडावण के साथ साथ चिंकारा भी यहाँ पर मिलते हैं जो राजस्थान का राज्य पशु हैं। लेकिन जैसलमेर का अगर शुभंकर पूछे तो अपने गोडावण है। और देखिए गोडावण राजस्थान में कहाँ कहाँ मिलते हैं? एक तो अपने मिलते हैं सोरसन बारह, सोरसन बारह में, सोरसन का है अपने बारह में। यहाँ पर गोडावण को स्थानीय भाषा में क्या कहते हैं? माल मोरडी के नाम से जानते हैं। और अपने एक सोखलिया अजमेर में मिलते हैं, सोखलिया अजमेर में अपने गोडावण देखने को मिलते हैं। इतनी सारी बातें आपको ध्यान रखनी है। ग्रेट इंडियन बर्ड्स गोडावण को कहते हैं। उन्नीस सौ इक्यासी में इसको राजकीय पक्षी घोषित किया गया है। सोरसन बारह में, सोखलिया अजमेर में, जैसलमेर का राष्ट्रीय मरु उद्यान में ये गोडावण पाए जाते हैं। इसका अपने वैज्ञानिक नाम क्या है? क्रायोटिस नाइग्रीसेप्स। इतना मैंने मैंने आपको विस्तार से बता दिया है, आप सभी को ये ध्यान रखना है। और भी आप विस्तार से देखना चाहते हो तो मेरा अलग से वीडियो आप देख सकते हैं, अलग से वीडियो मैंने बना रखा है। प्रश्न अड़तीस है, राजस्थान का राज्य पशु निम्नलिखित में से कौन सा है? तो देखिए चिंकारा अपने राजस्थान का राज्य पशु है और इसका भी पूछा जाता है कि इसको राज्य पशु कब घोषित किया गया है, तो इसका भी आप ध्यान रखें। गोडावण के साथ इसको भी राज्य पशु उन्नीस सौ इक्यासी में ही घोषित किया गया है, उन्नीस सौ इक्यासी में। और चिंकारा के बारे में पूछा जा सकता है किस जिले का शुभंकर है, तो गंगानगर जिले का, गंगानगर जिले का शुभंकर है चिंकारा। और इसको गजेला गजेला के नाम से भी जानते हैं। गजेला गजेला आ जाए किसे कहते हैं, तो अपने राज्य पशु चिंकारा को गजेला गजेला के नाम से जानते हैं। और अपने वन्य जीव श्रेणी में, वन्य जीव श्रेणी में अपने वर्तमान में ये राजस्थान का राज्य पशु है वन्य जीव श्रेणी में। तो ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका सही आंसर चिंकारा। अगला प्रश्न है, 2014 में पालतू पशु की श्रेणी में राजस्थान का राज्य पशु किसे घोषित किया गया है? तो देखिए हमने भी बात की है वन्य जीव श्रेणी में तो कौन सा है? वन्य जीव श्रेणी में चिंकारा है राजस्थान का राज्य पशु। लेकिन पालतू पशु की श्रेणी में पूछा जाए तो अपने ऊंट को राजस्थान का पालतू पशु की श्रेणी में राज्य पशु घोषित किया गया है 2014 में, जून 2014 में। तो आप ध्यान रखिए ऑप्शन बी हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है, राजस्थान का राज्य खेल कौन सा है और वह इसे कब घोषित किया गया है? तो देखिए राजस्थान का राज्य खेल अपने बास्केटबॉल है और इसको 1948 में घोषित किया गया है। तो ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर। बास्केटबॉल को राजस्थान का राज्य खेल 1948 में घोषित किया गया है। गजेला गजेला नाम से प्रसिद्ध पशु कौन सा है? तो देखिए गजेला गजेला वन्य जीव श्रेणी में जो अपने राज्य पशु हैं चिंकारा, इसको गजेला गजेला कहा जाता है। ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है, राजस्थान का राज्य वृक्ष कौन सा है, वह इसे कब राज्य वृक्ष घोषित किया गया है? तो देखिए राज्य वृक्ष खेजड़ी, खेजड़ी राजस्थान का राज्य वृक्ष है जिसको राजस्थान का गौरव आ जाए, राजस्थान का कल्प वृक्ष आ जाए आदि नामों से जाना जाता है और उन्नीस सौ तिरासी में इसको घोषित किया गया है। देखिए आप कंफ्यूज मत हो, राज्य वृक्ष को उन्नीस सौ तिरासी में घोषित किया गया है, चिंकारा को राज्य पशु उन्नीस सौ इक्यासी में घोषित किया गया है, गोडावण को, गोडावण को भी उन्नीस सौ इक्यासी में घोषित किया गया है, लेकिन खेजड़ी को उन्नीस सौ तिरासी में घोषित किया गया है। और इसके बाद रोहिड़ा भी आएगा, रोहिड़ा, रोहिड़ा को राजस्थान का राज्य पुष्प कहा जाता है, इसको भी उन्नीस सौ तिरासी में घोषित किया गया है। खेजड़ी और रोहिड़ा आ जाए तो उन्नीस सौ तिरासी में, चिंकारा व गोडावण आ जाए तो इसको उन्नीस सौ इक्यासी में घोषित किया गया है। ये प्रश्न बार बार पूछे जाते हैं, तो आप ध्यान रखें ऑप्शन डी हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है, राजस्थान के राजकीय वृक्ष का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो देखिए राजकीय वृक्ष हमें सभी को पता है खेजड़ी है। खेजड़ी का वैज्ञानिक नाम क्या है? Prosopis cineraria, option B Prosopis cineraria अपने खेजड़ी का वैज्ञानिक नाम है। और देखिए स्थानीय भाषा में इसको अगर पूछा जाए तो स्थानीय भाषा में इसको जाटी कहते हैं, जाटी स्थानीय भाषा में। अगला प्रश्न है, रेगिस्तान का जहाज किसे कहते हैं? तो देखिए रेगिस्तान का जहाज सिंपल सा प्रश्न है, ऊंट को कहा जाता है, ऊंट को। रेगिस्तान का कल्प वृक्ष किसे कहा जाता है? तो देखिए रेगिस्तान का कल्प वृक्ष अगर आ जाए तो किसे कहते हैं? अपने खेजड़ी को कहा जाता है। ऑप्शन डी हो जाएगा इसका सही आंसर। कल्प वृक्ष आ जाए या फिर वन तुलसी आ जाए, वन तुलसी ये अपने खेजड़ी को कहा जाता है, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, किस वृक्ष को राजस्थान का गौरव कहा जाता है? तो देखिए ये भी अपने खेजड़ी हो जाएगा इसका सही आंसर। किस वृक्ष को राजस्थान का गौरव कहा जाता है? ये अपने खेजड़ी को कहा जाता है। और देखिए एक प्रश्न दो से तीन बार पूछा गया है खेजड़ी से संबंधित, खेजड़ी वृक्ष की पूजा किस दिन की जाती है? तो देखिए दशहरे के दिन, दशहरे के दिन, विजयादशमी के दिन, दशहरे यानी कि विजयादशमी के दिन अपने खेजली वृक्ष की पूजा की जाती है। तो ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका सही आंसर, राजस्थान का गौरव अपने खेजली है। और देखिए राजस्थान का गौरव कौन से किले को कहा जाता है? चित्तौड़गढ़ किले को कहा जाता है। और वृक्ष के रूप में अगर पूछा जाए तो खेजली को कहा जाता है। यहाँ पर आप कंफ्यूज मत होना। अगला प्रश्न है, राजस्थान का राज्य पुष्प कौन सा है? तो देखिए राजस्थान का राज्य पुष्प अपने रोहिड़ा है और इसका वैज्ञानिक नाम अगर पूछा जाए तो टीकोमेला अंडुलेटा, टेकोमेला या टीकोमेला अंडुलेटा इसका अपने वैज्ञानिक नाम है रोहिड़ा का। और इसको अपने उन्नीस सौ तिरासी में अपने राज्य पुष्प घोषित किया गया है। खेजड़ी को भी अपने उन्नीस सौ तिरासी में घोषित किया गया है। बाकी अपने गोडावण और चिंकारा को उन्नीस सौ इक्यासी में घोषित किया गया है। तो अपने राज्य पुष्प आप ध्यान रखें रोहिड़ा है। अगला प्रश्न है, राजस्थान का सागवान किसे कहते हैं? तो देखिए राजस्थान का सागवान अपने रोहिड़ा को कहते हैं। ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका सही आंसर। देखिए कल्प वृक्ष, वन तुलसी, राजस्थान का गौरव, ये तो अपने खेजड़ी को कहते हैं। और राजस्थान का सागवान आ जाए या फिर मरु शोभा आ जाए, मरु शोभा आ जाए, मारवाड़ टीक आ जाए, मारवाड़ टीक, ये भी अपने रोहिड़ा को कहते हैं। तो आप ध्यान रखें, दो से तीन बार आप इस वीडियो को देखोगे तो आपके ये सारे के सारे प्रश्न कवर हो जाएंगे। और हर एक एग्जाम में एक न एक प्रश्न तो यहाँ से हर एग्जाम में पुटअप होता है। तो आप ध्यान रखें, राजस्थान का सागवान अपने रोहिड़ा को कहा जाता है, मरुशोभा भी अपने रोहिड़ा को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, राज्य पुष्प रोहिड़ा राजस्थान के किस भाग में सर्वाधिक पाया जाता है? तो देखिए रोहिड़ा सबसे अधिक अपने पश्चिमी भाग में पाया जाता है। ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका सही आंसर, रोहिड़ा अपने पश्चिमी भाग में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। राजस्थान का सिंह द्वार किसे कहते हैं? तो देखिए राजस्थान का सिंह द्वार अपने अलवर है और प्रवेश द्वार किसे कहते हैं? भरतपुर को। प्रवेश द्वार अपने भरतपुर है, सिंह द्वार अपने अलवर है। मरुस्थल का प्रवेश द्वार किसे कहते हैं? तो देखिए राजस्थान का प्रवेश द्वार तो आ जाए तो वो भरतपुर है, लेकिन मरुस्थल का प्रवेश द्वार अगर आ जाए तो ये अपने जोधपुर को कहते हैं। ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर, मरुस्थल का प्रवेश द्वार अपने जोधपुर है। राजस्थान के उपनाम से संबंधित वीडियो हमने अलग से देख लिया है, वो भी जाकर आप देख सकते हैं। इसमें अपने उपनाम से संबंधित प्रश्न पूछा है। असुमेलित कौन सा है? राजस्थान का पंजाब अपने सांचौर को कहते हैं, सांचौर जालोर राजस्थान का पंजाब कहते हैं, एकदम सही है। राजस्थान का खजुराहो अपने किराड़ू मंदिर को कहते हैं, जो अपने बाड़मेर जिले में है किराड़ू मंदिर, ये भी एकदम सही है। राजस्थान का मिनी खजुराहो भिंड देवरा जो अपने बारां जिले में है, ये भी एकदम करेक्ट है, ये भी सही है। तीर्थों की नानी किसे कहते हैं? देखिए तीर्थों की नानी अपने पुष्कर को नहीं कहते हैं, तीर्थों की नानी अपने देवयानी तीर्थ स्थल, देवयानी तीर्थ स्थल जो अपने सांभर जिले हैं इसको कहते हैं। पुष्कर को क्या कहते हैं? तीर्थों का मामा कहते हैं, तीर्थों का मामा। तो आप ध्यान रखें असुमेलित कौन सा है, ऑप्शन डी हो जाएगा इसका सही आंसर। तीर्थों की नानी अपने देवयानी तीर्थ स्थल है और फिर पुष्कर को क्या कहते हैं? तीर्थों का मामा के नाम से जाना जाता है, तीर्थों का मामा पुष्कर। अगला प्रश्न है, राजस्थान का सबसे अधिक व सबसे कम गांव वाला जिला क्रमशः कौन सा है? तो देखिए सबसे अधिक गांव राजस्थान के किस जिले में है? गंगानगर में। गंगानगर में सबसे अधिक गांव है। सबसे कम गांव किस जिले में है? सिरोही जिले में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? क्रमशः गंगानगर अधिक पहले पूछा है तो अधिक वाला पहले आ जाएगा गंगानगर, और सिरोही आ जाएगा बाद में। तो ऑप्शन बी हो जाएगा सबसे अधिक तो गंगानगर में, सबसे कम है अपने सिरोही में। ऑप्शन बी है इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है, राजस्थान का सबसे अधिक लू आंधी वाला जिला कौन सा है? तो देखिए सर्वाधिक आंधियां किस जिले में आती हैं? गंगानगर जिले में। अगर औसत देखा जाए प्रतिवर्ष का तो 27 दिन यहाँ पर औसत आंधी आती है, 27 दिन। श्री गंगानगर हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है, ये भी काफ़ी बार पूछा गया है, राजस्थान में सर्वप्रथम रेल किस वर्ष चली गई चलाई गई थी? तो देखिए सर्वप्रथम राजस्थान में रेल चली थी अपने अठारह सौ चौहत्तर में, ऑप्शन सी। कहाँ से कहाँ तक? तो देखिए आगरा फोर्ट, आगरा फोर्ट से अपने बांदीकुई, बांदीकुई जो अपने जयपुर रियासत में पड़ता है बांदीकुई, तो आगरा फोर्ट से बांदीकुई अपने अठारह सौ चौहत्तर में सर्वप्रथम रेल चली थी, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, राजस्थान का राज्य गीत कौन सा है? तो देखिए राजस्थान का राज्य गीत अपने केसरिया बालम है, ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका सही आंसर। और ये मांड शैली में सबसे पहले अपने अल्लाह जिलाबाई, अल्लाह जिलाबाई जिसको राजस्थान की मरु कोकिला कहा जाता है, इसने गाया था। तो ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा केसरिया बालम राजस्थान का राज्य गीत है। अगला प्रश्न है, राजस्थान का राज्य नृत्य व लोक नृत्यों का सिरमौर के नाम से प्रसिद्ध कौन सा नृत्य है? तो देखिए राजस्थान का राज्य नृत्य और उसको लोक नृत्यों का सिरमौर कहते हैं, ऐसा कौन सा नृत्य है? तो देखिए घूमर है इसका सही आंसर, ऑप्शन बी हो जाएगा इसका सही आंसर। घूमर को राजस्थान का लोक नृत्य, जो अपने लोक नृत्यों का सिरमौर के नाम से प्रसिद्ध है और राज्य नृत्य कहते हैं, ऑप्शन बी है इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है, राजस्थान की राजभाषा कौन सी है? तो देखिए राजभाषा अपने हिंदी है। राजभाषा क्या होती है? जो राजस्थान सरकार किस भाषा में कामकाज पूरा करती है? तो अपने ऑप्शन सी हिंदी में, राजभाषा अपने हिंदी है, ऑप्शन सी है इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है, राजस्थान में, राजस्थान के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सुमेलित नहीं है? तो देखिए कौन सा विकल्प सुमेलित नहीं है? सबसे शुष्क स्थान फलोदी जोधपुर, तो देखिए एकदम सही है। राजस्थान का सबसे शुष्क स्थान कौन सा है? फलोदी जोधपुर है, जोधपुर जिले में फलोदी। सबसे गर्म जिला कौन सा है राजस्थान का? चूरू है, ये भी एकदम सुमेलित है। सबसे आर्द्र जिला बांसवाड़ा और सबसे आर्द्र स्थान माउंट आबू सिरोही। तो देखिए राजस्थान का सबसे आर्द्र स्थान कौन सा है? ये अपने माउंट आबू सिरोही है, एकदम सुमेलित है। लेकिन सबसे आर्द्र जिला अपने बांसवाड़ा नहीं है, सबसे आर्द्र जिला अपने झालावाड़ है, झालावाड़। तो अपने ऑप्शन सी सुमेलित नहीं है, बाकी सभी सुमेलित हैं। सबसे आर्द्र जिला अपने कौन सा है? झालावाड़ है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है अपने, 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान की जनसंख्या भारत की कुल जनसंख्या की लगभग कितने प्रतिशत है? तो देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार बात करें तो भारत की कुल जनसंख्या की लगभग पाँच पॉइंट छियासठ या सतसठ परसेंट, पाँच पाँच पॉइंट छियासठ या सतसठ परसेंट लगभग पूछा है तो अपने ऑप्शन से हो जाएगा इसका सही आंसर पाँच पॉइंट सतसठ परसेंट अपने जनसंख्या भारत की कुल निवास करती है राजस्थान में। और क्षेत्रफल अपने भारत का कितना प्रतिशत? दस पॉइंट इकतालीस परसेंट और जनसंख्या अपने पाँच पॉइंट सतसठ परसेंट। प्रश्न बासठ है, क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान भारत का सबसे बड़ा राज्य कब बना था? तो देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और बहुत कम लोग इसको बताते हैं। तो देखिए क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान भारत का सबसे बड़ा राज्य कब बना था? 2000 में बना था, सन 2000 में। क्योंकि देखिए एक नवंबर एक नवंबर 2000 के दिन मध्य प्रदेश से अलग होकर छत्तीसगढ़ राज्य बना था। छत्तीसगढ़ राज्य का गठन हुआ था मध्य प्रदेश से अलग होकर। तो देखिए एक नवंबर 2000 से पहले अपने मध्य प्रदेश सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल वाला राज्य था, लेकिन एक नवंबर 2002 के बाद से अपने राजस्थान हो गया सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल वाला और मध्य प्रदेश हो गया दूसरे नंबर पर। तो अपने ऑप्शन डी हो जाएगा मध्य प्रदेश से अलग होने के बाद छत्तीसगढ़ राज्य बना था तो 2000 में अपने राजस्थान भारत का सबसे बड़ा राज्य बन गया क्षेत्रफल की दृष्टि से, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, बार बार पूछा जाता है ये प्रश्न भी, राजस्थान की आकृति कैसी है? तो देखिए विषम कोणीय चतुर्भुज अपने राजस्थान की आकृति है, इस प्रकार से ये राजस्थान की आकृति है, मतलब सभी कोण समान नहीं है, चतुर्भुज के समान है लेकिन विषम कोणीय चतुर्भुज है। ऑप्शन बी हो जाएगा इसका सही आंसर। राजस्थान का राज्य लोक वाद्य यंत्र कौन सा है? तो देखिए राजस्थान का राज्य लोक वाद्य यंत्र कौन सा है? अलगोजा, ऑप्शन बी अलगोजा अपने राजस्थान का राज्य लोक वाद्य यंत्र है। और देखिए अलगोजा से संबंधित एक प्रश्न आप कमेंट करके बताना, अलगोजा किस प्रकार का वाद्य यंत्र है? किस प्रकार का वाद्य यंत्र है? आप सभी को कमेंट करके बताना है। राज्य लोक वाद्य यंत्र तो अपने अलगोजा है, लेकिन किस प्रकार का वाद्य यंत्र है सभी कमेंट करके बताइए। राजस्थान की प्राचीनतम पर्वतमाला कौन सी है? तो देखिए राजस्थान की प्राचीनतम पर्वतमाला अपने अरावली पर्वतमाला है। अरावली पर्वतमाला की अगर लंबाई देखें तो लगभग छह सौ बानवे किलोमीटर है और राजस्थान में इसकी लंबाई देखें तो 550 किलोमीटर है, यानी कि लगभग 80 प्रतिशत हिस्सा इसका अपने राजस्थान में है। तो आप ध्यान रखें, ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर। अरावली पर्वतमाला राजस्थान या फिर भारत की भी सबसे पुरानी पर्वतमाला है। और देखिए इस वीडियो का अंतिम प्रश्न है, राजस्थान का सर्वाधिक वन क्षेत्र व न्यूनतम वन क्षेत्र वाला जिला क्रमशः कौन सा है? तो देखिए सर्वाधिक वन क्षेत्र राजस्थान में किस जिले में? उदयपुर जिले में। न्यूनतम वन क्षेत्र चूरू जिले में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? उदयपुर व चूरू, ऑप्शन सी है इसका सही आंसर। सबसे ज्यादा अपने उदयपुर है, सबसे कम अपने चूरू में है वन। तो दोस्तों ये थे अपने राजस्थान के परिचय या राजस्थान एक नज़र में अगर देखें जो भी महत्वपूर्ण फैक्ट थे जो बार बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, ऐसे हमने छियासठ प्रश्न देखे हैं और हमने विस्तारपूर्वक ये वीडियो देखा है। तो लगभग आपके 200 से ज़्यादा प्रश्न इसी वीडियो में कवर हो गए होंगे अगर आपने ध्यानपूर्वक इस वीडियो को देखा है तो। देखिए आगे भी हम टॉपिक वाइज सीरीज ले, हाँ, लेकर आते रहेंगे। वीडियो अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करें, लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करें और किसी प्रकार का कोई डाउट है तो आप कमेंट करके भी बता सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।